नमस्कार। अपने माता पिता को वंदन करते हुए और हमारे धन्वंतरी भगवान को प्रणाम करते हुए आज का अपना ये जो सेशन है वो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। जितने हो सके उतने लोग इसमें जुड़िए और आज जो मेरा टॉपिक है वो है Ayurveda और लाइफ। आज मैं आप सबके सामने थोड़ा सा बताऊंगी कि आयुर्वेदिक क्या है और आयुर्वेदिक का कोर्स जो होता है उसमें कितने टाइम का होता है और वो कोर्स का क्या क्या चीज़ें होती है कौन कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं। सो, सबसे पहले जानेंगे कि जैसे एम बी बी एस होता है वैसे सेम आयुर्वेदिक को बी ए एम एस बोलते हैं जो है bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. इसमें भी same five and half years होते हैं जिसमें पाँच साल की पढ़ाई होती है छः महीने इंटर्नशिप होती है जिसके अंदर हम लोग दूसरे हॉस्पिटल्स में जाके कहीं जाके अपना जो नॉलेज हमने पाँच साल में लिया है वो हम सीखते हैं। इसके अंदर साढ़े पाँच साल के जो कोर्स है उसके अंदर सारे सब्जेक्ट जो हम लोग एम बी बी एस में पढ़ते हैं वो एनाटॉमी है, फिजियोलॉजी है, वो सब भी आते हैं। इसके उपरांत योगा, मेडिटेशन, पंचकर्म, ये सारे हमारे अलग सब्जेक्ट होते हैं जिसमें बच्चों पे जो पेडियाट्रिशियन होते हैं तो उसमें कौमार भृत्य करके आता है, गायनेक भी पढ़ने में आता है। तो शायद किसी को ऐसा हो कि भाई हमको पता नहीं है कि आयुर्वेदिक भी सेम मेडिकल के ही सब्जेक्ट के साथ जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए मैं थोड़ा बहुत बताया कि yes this is the B A M S course जो same five and half years का होता है और जिसमें हम सारे सब्जेक्ट पढ़ते हैं। लेकिन इसमें जो अलग सब्जेक्ट हमको पढ़ने में आते हैं वो है योगा, पंचकर्मा, वो लोग हम अलग से पढ़ते हैं। अभी Ayurveda तो हमारे जो पुरान पुराने ज़माने में, जो पुरातन काल में जो वेदों का नॉलेज था उसमें हमारे आयुष्य को कैसे स्वस्थ रखना है, कैसे हमको लॉन्ग लाइफ यानी बहुत लंबी आयुष्य जीना है, वो भी healthy, बिना दवाई लिए, बिना कुछ किए। जैसे हमारे ऋषि मुनि थे जो लोग जीते थे, जो लोग दवाई नहीं लेते थे और सालों के सालों उनके आयुष्य भी 200 साल, 500 साल, हजारों साल वो जीते थे, तो वो योगिक प्रक्रियाओं से जीते थे और हर्बल थिंग्स खा के जीते थे। तो Ayurveda जो बेसिकली है वो हम लोग अपने रूटीन में, हमारे घर में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो Ayurveda में हम लोग यूज़ करते हैं। अभी Ayurveda बेसिकली किस पे निर्भर है? तो हमारे शरीर पंच महाभूत से बना है, सबको पता होगा ये कि हमारा शरीर जो है वो पंच महाभूतों से बना हुआ है और इसमें सबसे ज़्यादा हम जो बोलते हैं पानी, जल, आकाश, Vaayu, ये सारे हमारे पाँच महाभूत है जिससे हमारा बॉडी बना हुआ है। हमारा जो Ayurveda है, इसमें तीन दोष है, जो मुख्यतम ये तीन दोष के ऊपर हमारा शरीर पूरा है, जो जो हमारे बॉडी में रोग होते हैं या हम स्वस्थ रहते हैं या जो कुछ भी होता है, ये तीन दोष पे बहुत निर्भर है। इसके अलावा सात धातुएँ हैं, जो रस, रक्त, मांस, मेद, मज्जा, अस्थि एंड लास्ट में शुक्र। ये पूरी प्रोसीजर होती है, हम जो खाना खाते हैं वो खाना कैसे पचता है, उसके बाद कैसे ब्लड बनता है, उसके बाद हमारी मांसपेशियाँ कैसे बनती है, ये सारी चीज़ें डे टू डे लाइफ में हम जो खाते हैं वो प्रोसीजर हो के लास्ट में जो शुक्र की धातु होती है वो बनती है। तो हमने खा लिया तो हमको पता नहीं होता है कि हमको क्या खाना चाहिए, हमको कैसे खाना चाहिए, या तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो हम डेली रूटीन में खाएँ कि जिससे ये जो immunity हमारी है या तो हमारा जो पावर है, बॉडी की जो एनर्जी है, क्योंकि हमारे अंदर हमारा शरीर ऐसा बना हुआ है, हमारी शरीर की रचना ऐसी है कि हम खुद अपने डिजीज़ को हील कर सकते हैं, लेकिन हम लोग वो चीज़ को मानते नहीं हैं। Ayurveda वो चीज़ मानता है कि हमारे बॉडी के अंदर ही एक हीलिंग पावर है जिससे हम ऑटोमेटिकली कुछ भी चीज़ हो, बड़े से बड़ी बीमारी हम खुद अपने आप से हील कर सकते हैं अगर हमारे अंदर विल पावर हो तो। ये टॉपिक के बारे में भी हम चर्चा करेंगे कि हम अपनी बीमारी को कैसे हील कर पाएंगे और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, ये नेक्स्ट सेशन में करेंगे। आज मेरा मेन बेसिकली टॉपिक है कि Ayurveda how it works along with our life. Ayurveda हमारे जीवन में कैसे उपयोगी है, Ayurveda कौन से मेन स्ट्रक्चर पे बना हुआ है और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो हम आज का जो पेंडेमिक कंडीशंस चल रही है, महामारी है, इसमें हम अपनी immunity को बढ़ाएं और वो immunity आज नहीं आगे जाके भी, क्योंकि अभी जो स्थिति है हमारी वो ऐसा नहीं है कि या दो महीने में या तीन महीने में ये सब खत्म हो जाएगा। ये सारी चीज़ें हमको कवर होने में, रिकवरी होने में या तो इसके प्रॉब्लम से बाहर आने में टाइम लगता है। छः महीने लगे, आठ महीने लगे या तो साल भी लग सकता है। क्यों कि ये बीमारी से बचने के लिए हम लोग स्वस्थ रहेंगे, हम लोग healthy रहेंगे तो हमको प्रॉब्लम नहीं होगा। हम पूरी दुनिया का रूटीन बंद नहीं करवा सकते हैं, हम लोगों को नहीं बोल सकते हैं कि आप बाहर मत आओ, आप हमको मत छुओ, आप यहाँ मत जाओ, वहाँ मत जाओ। हाँ, लेकिन हम अपनी immunity को बढ़ा के, अपनी रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ा के हम ऐसे कर सकते हैं कि जिससे हम ये सारी महामारी से, बीमारियों से बच सकें।
अभी मैंने आपको बताया जैसे कि आयुर्वेदिक जो मेन है वो तीन दोष पे निर्भर है। ये तीन दोष कौन से हैं हमारे बॉडी में? तो Vata, Pitta एंड कफा, मीन्स Vaayu, पित्त एंड Cough. ये तीन जो मेन चीज है जिससे हमारे बॉडी में स्वस्थता भी रहती है, बीमारी भी आती है, हमारे अंदर की जो कुछ क्रियाएँ होती है, ये मेन तीन दोष पे Ayurveda का बहुत बड़ा मानना है कि ये तीन दोष अगर सम है, ये तीन दोष अगर सम चलते हैं तो हमारे अंदर बीमारी कभी नहीं रहेगी। अभी ये तीन दोष क्या है, ये तीन दोष से कौन-कौन से हमको डिजीज होते हैं और ये तीन दोष हमारे नेचर पे कैसे इफेक्ट करते हैं, मैं उसके बारे में बताऊंगी आपको। पहले हम लेंगे Vata. Vata मीन्स Vaayu. तो मैं आपको थोड़ा बताती हूँ कि Vaayu दोष से हमारे बॉडी में 80 प्रकार के रोग होते हैं। सबसे ज्यादा जो रोग होते हैं वो Vaayu से ही होने वाले रोग हैं। Vaayu से हमारे शरीर में 80 प्रकार के रोग होते हैं। अभी ये जो Vaayu जिसके शरीर में, जैसे हमारे आयुर्वेदिक में नाड़ी विद्या है, नाड़ी विद्या क्या है, तो ये तीन दोष हमारे बॉडी में कैसे हैं, अगर हम भूखे पेट नाड़ी देखना, ना उसके बारे में चर्चा हम आगे करेंगे क्योंकि ये भी बहुत बड़ा विज्ञान है। नाड़ी निरीक्षण या नाड़ी की देखना, चेक करना, ये बहुत बड़ा साइंस है। मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगी कि नाड़ी विद्या क्या है कि सुबह जैसे हम लोग ने कुछ भी नहीं खाया है, जब हम एम्प्टी स्टमक होते हैं तब हमको प्रॉपर आइडिया आता है कि हमारे बॉडी में कौन से दोष का प्रकोप है, मीन्स कौन सा दोष हमारे बॉडी में ज़्यादा है। तो जनरली जो हमारे वर्ल्ड में लोग हैं, मैक्सिमम लोग Vaayu प्रकृति के बने हुए होते हैं। नेचर, Vaayu प्रकृति के लोगों का नेचर क्या होता है, इससे हम लोगों को जज नहीं कर पाएंगे। ये जो Ayurveda के हिसाब से मैं बोलती हूँ उसमें Vaayu प्रकृति के लोग बोलते ज़्यादा हैं, डिसीजन मेकिंग पावर उनका बहुत अच्छा नहीं होता। मीन्स वो लोग एक चीज़, बहुत सारी चीज़ एक साथ करना चाहते हैं कि मैं ये भी कर लूँ, मैं वो भी कर लूँ, और उसकी वजह से वो लोग एक काम साथ में नहीं कर पाते, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हैं। Vaayu प्रकृति के जो लोग होते हैं उनको इंडाइजेशन का प्रॉब्लम रहता है, खाना पचता नहीं है, उनको खाने के बाद एक सिंड्रोम बोला है IBS, irritable bowel syndrome. जैसे खाने के बाद तुरंत आपको वॉशरूम जाना होता है, पेट में ऐसा कुछ होता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं हमारे शरीर में कुछ भी होता है वो शरीर हमारा रिएक्ट करता है, because हम लोग हमारे जो ये तीन दोष है उसको सम नहीं रखते हैं। ये हुई Vaayu की बात। दूसरा हमारा दोष है वो पित्त दोष है। पित्त दोष के जो लोग होते हैं उनको क्रोध बहुत जल्दी आता है, उनका नेचर जो होता है, क्योंकि पित्त यानी एसिडिक बेस हो जाता है हमारी बॉडी में, एसिड फैक्टर बढ़ जाता है, तो उसकी वजह से जलन होना, गुस्सा आना, इनके डिसीजन बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन क्रोध के कारण ये लोग बहुत अच्छे से डिसीजन नहीं ले पाते हैं। ये एस्ट्रोलॉजी हो गई तो मैं उसमें अभी नहीं घुसूँगी, मैं थोड़ा बहुत ही बताऊँगी आपको। लेकिन पित्त की वजह से जो होते हैं फोर्टी प्रकार के डिजीज होते हैं। मैंने आपको बताया वायु से एटी प्रकार के डिजीज होते हैं। दूसरा है Pitta. तो पित्त के लोग होते हैं, उनको क्या होता है कि खाना आप खाते हो तो आपकी जो अन्न नली होती है, मीन्स जो इसोफेगस ट्रैक होती है, उसमें जलन होती है आपको, पेट के अंदर जलन होना, खाना खाने की इच्छा ना होना, आपको बलगम जैसा लगना कभी कभी, तो ये पित्त दोष के प्रकोप के लक्षण है। और पित्त दोष बहुत ज़्यादा जब प्रकोप लेता है तब वो अल्सर के फॉर्म में आता है और वो बहुत डेंजरस है। तो जब पित्त आपको थोड़ा बहुत है तो मैं आपको आगे बताऊंगी कि पित्त दोष को समन करने के लिए हमको क्या करना चाहिए, हमको कौन-कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए, आयुर्वेदिक, हर्बल, नॉट एलोपैथी। तीसरा हमारा जो दोष है वो कफा। कफ दोष से हमको 20 प्रकार के रोग होते हैं, जिसमें हमको जैसे हम लोग बोलते हैं सर्दी, खांसी, जो चीजें हैं वो Ayurveda में कभी भी कफ की वजह से नहीं होता, वो वायु के ही रोग है। जब हमारे बॉडी में वायु प्रकोप होता है तभी हमको ये सारे डिजीज होते हैं। इसीलिए वात के 80 प्रकार के डिजीज है, कफ के 20 प्रकार के डिजीज है। कफ प्रकृति वाले लोग बहुत शांत होते हैं, उनको कोई भी चीज में कभी भी हड़बड़ नहीं मचती है, वो एक काम शांति शांति से करते हैं। कई कई लोग आपने देखे होंगे जो बैठे हो और बैठे होते हैं, काम होगा नहीं होगा, ठीक है, चंचल नहीं होते हैं, बहुत शांत होते हैं। तो ये कफ प्रकृति की बात हो गई। अभी आयुर्वेदिक के अंदर जो मेन बॉडी के पार्ट सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमारा जो उदर है, नाभि, पेट जिसको बोलते हैं, वो रोगों का घर बोला गया है। इसका मतलब है जिसका पेट खराब उसकी दुनिया खराब। मीन्स आपका पेट अगर ठीक नहीं है तो फिर आपके अंदर each and every disease will come. Means जो कुछ भी कर लो, अगर आपने अपने पेट को सही नहीं रखा, अगर आपके पेट में प्रॉब्लम रहेगा, अगर आपको कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है, अगर, अगर आपको अग्नि मांद्य मीन्स इनडाइजेशन, अग्नि मांद्य मीन्स इनडाइजेशन, और ये वायु प्रकृति जिसकी होती है उसको बहुत प्रॉब्लम होता है। उनको खाना खाने के बाद पचन नहीं होता है। आप लोगों को, कई कई लोगों को कंप्लेन होगी कि हम खाना खाते हैं लेकिन 3-4 घंटे तक हमारा पेट बहुत हैवी रहता है, हमको उसके बाद भूख नहीं लगती है, हमको अनइजीनेस रहती है, हमारा पेट भरा भरा लगता है, बिकॉज ये इनडाइजेशन का प्रोग्राम, प्रॉब्लम है। आपके अंदर वायु का प्रकोप बहुत ज़्यादा मात्रा में जब हो जाता है तब आपको ये इनडाइजेशन का प्रॉब्लम होता है। और जो ये स्टमक है, आपको बोला कि जहाँ मन, हमारा जो मन है और हमारा जो पेट है, हमारा जो उदर है, वो बहुत एक दूसरे से कनेक्टेड है। और Ayurveda एक ऐसा साइंस है जिसमें बीमारी को मन के साथ जोड़ते हैं, एलोपैथी में भी जोड़ते हैं। हम जो डिप्रेशन वगैरह बोलते हैं, डिप्रेशन भी वायु से होने वाला डिसीज है। जब हमको विचार वायु, विचार Vaayu is a depression, means हमको जब विचार इतने ज़्यादा बढ़ जाते हैं हमारे बॉडी में, जो नॉर्मल सोचे होती है, जो नॉर्मल थॉट्स होते हैं, उससे ज़्यादा अगर विचार की मात्रा बढ़ जाए, इट्स कॉल्ड अ डिप्रेशन. तो वायु जब हमारे बॉडी में बढ़ता है, वायु कब बढ़ता है? हमारा जब खुराक, हमारी जो lifestyle, हम जो खाते हैं, पीते हैं, रहते हैं, ये सारी चीज़ों से हमारा वायु दोष प्रकोप होता है। दुनिया में बहुत बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनकी ये तीनों दोष सम होते हैं, सम होते ही नहीं होते। दो दोष होते हैं जिसकी मात्रा ठीक ठीक होती है। कई कई वायु पित्त प्रकृति वाले लोग होते हैं, कई कई लोग वायु कफ प्रकृति वाले होते हैं। वायु कफ प्रकृति वाले लोग का अच्छा है क्योंकि वायु कफ प्रकृति होती है तो उसमें वायु का जो प्रकोप होता है वो कफ थोड़ा ठंडा करता है। जिसकी वात और पित्त प्रकृति होती है उनको बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, बिकॉज पित्त ऑल्सो एसिडिक, उसमें एसिड सिक्रेशन होता है, वायु गैस सिक्रेट करता है। तो ये दोनों जब मिक्स होते हैं तब इंसान की हालत, यानी उसके मन की हालत और बॉडी की हालत दोनों बहुत ही स्टेबलाइज नहीं रहती है, प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो क्या करना चाहिए जब आपका वायु बढ़ता है और पित्त भी बढ़ता है, तो जब आपका बॉडी स्वस्थ नहीं रहेगा, बोला है कि हमारे गुजराती में एक कहावत है, पहलू सुख ते जाते नर्या। इसका मीनिंग ये होता है कि हमारा बॉडी अगर स्वस्थ है, हमारा पूरा फिजिक्स अगर हम लोग स्वस्थ है तो हम खुश रह पाएंगे, हमारी health अच्छी है तो we can attract wealth also. तो जब तक हम तंदुरुस्त नहीं हैं, हम सही नहीं होंगे, तो हम ना तो देश को अच्छे से संभाल पाएंगे, ना तो हमारे परिवार को। और मैक्सिमम लेडीज़ के लिए ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम लोग अपने बारे में सबसे ज़्यादा केयरलेस होते हैं। हम सबका ध्यान रखते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जब अपनी बारी आती है ना, तब हम बोलते हैं कि चलो छोड़ो ना, क्या है, कर लेंगे। नहीं, हमको अपना ध्यान बहुत रखना है। अगर हम फोर्टी के ऊपर के एज के हैं तो कैल्शियम जो हमारे बॉडी में कम होता है, जब लोगों लेडीज़ को मेनोपॉज का प्रॉब्लम होता है, उसके बारे में भी मैं आगे के सेशंस में चर्चा करूंगी। आज के टॉपिक पे चलते हैं वापस हम लोग कि जो वायु और पित्त प्रकृति है, तो मैंने जैसे आपको बताया कि दो प्रकृति इकट्ठी होती है बॉडी में, तीन प्रकृति में से दो का प्रकोप ज़्यादा रहता है, तीनों सम में कभी नहीं रहते हैं। इसीलिए जब नाड़ी देखते हैं, जो नाड़ी विज्ञात होते हैं, जो नाड़ी देखने के निष्णात होते हैं, वो लोग बोलेंगे आपको, अगर वैद्य, हमारे आयुर्वेदिक के डॉक्टर को वैद्य बोलते हैं, तो जो वैद्य होते हैं वो लोग क्या करते हैं, सुबह आपने कुछ भी नहीं खाया है, तब जाके आप अपनी नाड़ी चेक करवाओ। तो वो नाड़ी जो देखेंगे उसमें आपका जो रियल, आपका जो रियल कौन से दोष सही में आपके बॉडी में है वो पता चलेगा। खाने के बाद या नाश्ते के बाद आप देखोगे तो ऑब्वियसली आप में Vaayu और Cough ज़्यादा ही आएगा, तो वो नहीं करना चाहिए। दूसरी बात है कि हमारे जो मैंने बताया आपको कि हमारा जो पेट है वो सारे रोगों का द्वार है। अगर हमारा पेट स्वस्थ है, अगर हमारा पेट स्वस्थ तो हमारा बॉडी स्वस्थ, हमारा बॉडी स्वस्थ तो हमारा माइंड स्वस्थ। आज मैं आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगी कि जिसकी वजह से हम लोग हमारे तीनों दोष को सम करने में मदद रूप हो सके हमारे बॉडी के लिए। सबसे पहली चीज़ है सुबह उठ के गर्म पानी। अगर उसमें बोला है हमने कि जो ल्यूक वार्म वाटर होता है वो भी पीने का एक तरीका है। पानी कभी भी खड़े होके नहीं पीना चाहिए, ये Ayurveda में बोला है। और सारे आजकल मेडिकल साइंस भी ये चीज़ मानता है कि जब हम खड़े होके पानी पीते हैं, water directly goes to our bones, जो हमारे बॉडी के लिए बहुत डेंजरस है और आगे जाके हमको जो डिजीज होते हैं, नी प्रॉब्लम्स होते हैं, वो बिकॉज ऑफ दैट होते हैं। तो हमको कभी खड़े खड़े पानी नहीं पीना चाहिए। पानी अगर आप पीते हैं तो आप बैठ के आराम से पानी पिए। पानी पीने के बाद अगर आप सुबह सुबह उठ के ल्यूक वार्म वाटर ही पीना है आपको, एक लोटा पी सके, दो लोटा पी सके, आपकी जितनी कैपेसिटी है, स्टार्ट विथ लिटल। बहुत ज़्यादा एक दिन पियेंगे तो आपको वॉमिटिंग जैसा फील होगा, अच्छा नहीं लगेगा। आप एक ग्लास से भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन शुरू कीजिए। सुबह उठ के आपका जो स्टमक होता है वो एम्प्टी होता है, उठ के ही जो ल्यूक वार्म वाटर, और वो भी Ayurveda में बोला है विदाउट ब्रश किए। मीन्स जब आपकी जो सलाइवा होते हैं, आप पूरे 24 आवर, जब रात को आप 8 घंटे 7 घंटे सोते हैं, उसके बाद उठते हैं, वो सलाइवा जो निकलता है वो खुद हीलिंग पावर वाला होता है। वो पानी अगर आप उसके साथ पियेंगे तो आपके बॉडी से बहुत सारे ऐसे डिजीज है जो अपने आप निकल जाएंगे। पहली चीज, दिन की शुरुआत कीजिए ल्यूक वार्म वाटर से, गर्म पानी से बैठ के पीना है। शुरुआत कीजिए एक ग्लास पानी से, धीरे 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 आप वो पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। दूसरी चीज हो गई, हम आयुर्वेदिक में एक ऐसी औषधि है जिसको ऐसा बोला गया है कि जिसके घर में माँ नहीं होती, जैसे बच्चा पैदा होता है उसके लिए माँ बहुत ज़रूरी है, राइट? तो जिसकी माँ नहीं होती उसके घर में अगर वो औषधि हो तो वो माँ का काम करती है। उसका नाम है, गुजराती में उसको बोलते हैं हरडे।
हिंदी में बोलते हैं हरी तकी। वो जो रसायन है हरी तकी, आप लोग लिख सकते हैं, जो जो मुझे देख रहे हैं प्लीज़ अगर नाम याद नहीं रहते हैं तो आप लिखिए, आपको ये आयुर्वेदिक स्टॉल में मिल जाएँगे, पक्का मिलेंगे। इंडिया में तो इजीली अवेलेबल है, अगर आप कहीं और से दुबई वगैरह से भी देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको कहीं मिल जाएँगे। आप मुझे पूछ भी सकते हैं कि कहाँ मिलते हैं। तो ये जो रसायन है हरी तकी, उसको बोलते हैं हरडे। ये औषधि ऐसी बोली गई और इतनी निर्दोष है कि बच्चे के जन्म के बाद हम लोग उसको दे सकते हैं, इतनी निर्दोष है। हाँ, उसकी क्वांटिटी बहुत कम रहती है जब बच्चा जन्मता है तब से। जिस बच्चे का जन्म हुआ उसके बाद हम लोग जैसे छः दिन के बाद उसको अन्नप्राशन करवाने की हमारे शास्त्रों में विधि है। अन्नप्राशन के बाद अगर हम बच्चे को आज सात साल का बच्चा होता है तब तक अगर हम हरड़े देते रहेंगे। हरड़े का अनुपान कैसे लेना है वह मैं आपको बताती हूँ। आयुर्वेदिक में एक चीज़ आप गांठ बांध लीजिए, कुछ भी लेते हैं उसके लिए उसका अनुपान बहुत ज़रूरी है। एलोपैथी में कोई भी दवा ले लीजिए उसको पानी के साथ ही लेते हैं, आयुर्वेदिक में नहीं है ये चीज़। जिस औषधि को जिस तरीके से आपको बॉडी पे इफेक्ट करवाना है उस औषधि को उस अनुपान के साथ ही आपको लेना है। मैं हरड़े की आपको बात करती हूँ। छोटे बच्चों में बहुत कम क्वांटिटी, आपको ब्लैक पेपर पता होगा, दो साल तीन साल के बच्चे को इतनी छोटी क्वांटिटी, ब्लैक पेपर कितना छोटा होता है, उतनी छोटी क्वांटिटी से हरड़े देना सुबह सुबह चालू कीजिए, उसका टेस्ट तुरा होता है। और हम लोग बेसिकली जो बेस्ट हमारे बॉडी के लिए रस है, हम लोग इतने स्वाद लेते हैं, मधुर रस, खट्टा रस, तीखा रस, लेकिन हमारे बॉडी में दो रस बहुत महत्व के हैं, एक तो तूरा रस और दूसरा कड़वा रस, वो हम लेते ही नहीं है, ना तो हम बच्चों को देते हैं। सबसे बड़ी कमजोरी यहाँ पे आती है। तो ये जो हरड़े मैंने बोला है वो आप बच्चों को बचपन से चालू करवा सकते हैं। बड़े की बात करें, बच्चा तेरह चौदह साल का हो गया है तो आप उसको एक teaspoon, not a tablespoon, teaspoon सुबह उठ के ल्यूक वार्म वाटर के साथ एवरी डे ले सकते हैं। यह आपकी रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाएगा, आपकी immunity को बढ़ाएगा, आपके कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करेगा, आपके बीपी को कंट्रोल करेगा, आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखेगा। लेकिन ये एक दिन में नहीं होगा, क्योंकि Ayurveda will take time. कोई भी मेडिसिन है, कोई भी चीज़ है, कोई भी कुछ भी करने के लिए टाइम लगता है। इसीलिए बच्चों को बचपन से आप आयुर्वेदिक औषधियाँ दीजिए, ऐसी ऐसी चीज़ें दीजिए, पिज़्ज़ा, बर्गर, मैदा बिल्कुल मत दीजिए। बच्चा जब तक नहीं समझता तब तक अपनी खुशी के लिए हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, बच्चों को भी पिला देते हैं। प्लीज़ रिक्वेस्ट, बहुत ख़राब चीज़ है, सबको पता है फिर भी देते हैं। हमको पता है कि ये चीज़ मैदा जो हम पिज़्ज़ा के रूप में खाते हैं, वो मैदा हमारे आंतों में चिपकता है और वो सालों साल चिपकता रहता है और उसके बाद ना तो हम ऐसे कुछ काम करते हैं कि जिसकी वजह से वो निकल पाए, वो आंतों में चिपका रहता है और फिर आम दोष, Ayurveda में बहुत बड़ी तकलीफ होती है, वो आम दोष है। आम क्या है? जब हम खाना खाते हैं, जो खाना डाइजेस्ट नहीं होता है वो हमारे आंतों में फंसता है, चिपकता है, सड़ता है और आम बनता है। वो आम की वजह से ही हमारे शरीर में जहाँ जहाँ दर्द होता है, घुटनों में, पैरों में, कमर में, सर में, जहाँ भी दर्द है वो सिर्फ और सिर्फ ये आम की वजह से है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट कर सकती हूँ कि प्लीज़ अपने बच्चे को मत अपनी, कितने भी आप हाई फाई lifestyle जी रहे हैं, कितनी भी मॉडर्न lifestyle जी रहे हैं, प्लीज़ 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 मॉडर्न ये चीज़ नहीं है कि आप अपने बच्चों को कोल्ड ड्रिंक पिलाएं या पिज़्ज़ा खिलवाएं। इससे अच्छा है कि आंवला का जूस पिलवाएं। आप नहीं पिएंगे, बच्चे समझते नहीं है छोटे, हम ही उनको आदत डालते हैं। बच्चे को पता नहीं होता है लेकिन हम उनके सामने पीते हैं तो उनको भी आदत पड़ती है। तो ये एक रिक्वेस्ट है कि बच्चों को कोल्ड ड्रिंक से और पिज़्ज़ा बर्गर से दूर रखिए। एटलीस्ट बच्चे जब तक समझते नहीं है, चौदह पंद्रह साल के बच्चे के बाद तो हमारी नहीं मानेंगे तो बात अलग है, तब तक हमारे कंट्रोल में रहते हैं, तो तब तक ध्यान रखिए, क्योंकि बच्चे के आंतें बहुत ही नाजुक होते हैं और वो बचपन से चीज़ें दी हुई दी हुई बड़े जाके ही पता चलता है। उनको बोन स्ट्रॉन्ग्स बनाने की मेडिसिन दीजिए। छोटे बच्चे को एवरी डे, आपको पता होगा हनी, हनी में भी बहुत सारे वैरायटी आई है, इंडिया में बहुत सारे हनी मिलते हैं, तो उस पर मैं कोई कमेंट नहीं करूँगी कि ये अच्छा है ये बुरा है, सारे में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहेगा क्योंकि शुद्ध पता नहीं कहाँ मिलता है, लेकिन you can try with some good Ayurvedic store और गुड गुड आयुर्वेदिक uh, कोई जगह होगी जहाँ पे आपको प्योर हनी मिलेगा। तो बच्चे जब छोटे होते हैं तब केला, बनाना कैल्शियम का full of full of calcium है। छोटे बच्चे को शीरा खिलाइए, बनाना छोटा सा मैश करके उसके अंदर हनी डाल के छोटे बच्चे को खिलाइए, immunity बढ़ती है इससे, इससे कैल्शियम मिलता है, इसके बोन्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं।
अभी हमारी आगे बात करते हैं। मैंने आपको बोला था हमारे दिन की शुरुआत होनी चाहिए गर्म पानी से। हरड़े, मैंने आपको बोला हरी तकी चूर्ण जो बाजार में मिलता है, प्लीज़ दोस्तों अगर याद नहीं रहता है तो आप लिख सकते हैं, हरी तकी चूर्ण, हरड़े चूर्ण, ये आप लोग हर रोज़ ले सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बहुत बहुत अच्छे से आपके बॉडी पे काम करता है। बड़े बुजुर्ग बच्चे सब ले सके ऐसी चीज़ है। हमारे आयुर्वेदिक की सारी मेडिसिन्स ऐसी है कि जो सबके लिए हिताई है, जिसमें ना तो स्टेरॉइड्स हैं, ना तो ऐसी कोई चीज़ का यूज़ होता है कि जो आपके बॉडी को हार्म पहुंचाती है, ठीक है। तो सुबह की शुरुआत आपने गर्म पानी से की, फिर आप जो अपना नॉर्मल ब्रेकफास्ट वगैरह सब कुछ करते हैं वो कीजिए। दूसरी चीज़ है जो हमको करनी है वो है खाने के आधे घंटे पहले हम लोग लंच लेते हैं। जब लंच के आधे या एक घंटे पहले जिंजर पाउडर, जिसको सूंठ का पाउडर बोलते हैं, जिंजर पाउडर, ड्राई जिंजर, जो आपको बाजार में मिल जाएगा, अच्छे से मिल जाएगा, वो जिंजर पाउडर को आप खाने के एक घंटे पहले आधी टीस्पून, ज़्यादा नहीं लेना है, गर्म है इसीलिए, आधी टीस्पून ल्यूक वार्म वाटर के साथ लीजिए। इससे आपका डाइजेशन इंक्रीज होगा, आपको भूख लगेगी, खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा। किसी का अगर ये सवाल है कि पित्त प्रकृति वाले और वात प्रकृति वाले जिसको गर्म पड़ता है वो ले सकते हैं, तो हाँ सौंठ ले सकते हैं, इसका वीर्य शीत होता है। सौंठ को लेने की क्वांटिटी कम रखिए, बहुत कम। जिसको वात और पित्त, पित्त प्रकृति ज़्यादा है वो सौंठ का सेवन अगर करते हैं तो उनको घी डाल के, गाय का शुद्ध घी के साथ लेप बना के चाट लीजिए, तो वो उसको गर्म नहीं पड़ेगा। घी ज़्यादा नहीं लेना है, सिर्फ सौंठ के अंदर आपका जितना घी मिक्स हो सके और आप चाट सके उतना लेके सौंठ के पाउडर को खाने से पहले एक घंटे पहले गर्म पानी में लीजिए, जिससे आपका आम दोष, आपका जो इंडाइजेशन का प्रॉब्लम है, खाना नहीं पचता है, वो सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से डाइजेस्ट होना चालू होगी। खाने के बाद खाने में कच्चा फूड 50% आप लोग रो फूड लीजिए, जिसमें ककड़ी है, कैरेट है, कुकुम यानी ये कैबेज है, ये सारी चीज़ें लीजिए और उसको बहुत चबाना है। जब हम कोई वेजिटेबल बिना कुक लेते हैं और वो ऐसे ही खाते हैं, चबाते नहीं हैं, जब तक हमारा सलाइवा उस वेजिटेबल या फ्रूट्स या जो भी लेते हैं उसके साथ प्रॉपर मिक्स नहीं हो जाता है, तब तक हमको चबाना है। बोला भी है कि छत्तीस बार हमको अन्न को चबाना चाहिए। तो अगर आप खाना जो खाते हैं वो पीने की तरह खाइए, पानी या तो लिक्विड पीते हैं वो खाने की तरह कीजिए। पानी हमेशा धीरे धीरे पीना चाहिए। हमारे में से 90 परसेंटेज ऑफ पीपल पानी बहुत फास्ट पीते हैं। बच्चे, आदत होती है स्कूल से आने से तुरंत ही, बाहर के आने से तुरंत ही, जिम से आने से तुरंत ही फ्रिज से चिल्ड पानी का बॉटल निकाल के डाल देते। बिल्कुल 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 मत पीजिए, क्योंकि ये आपके डाइजेशन को पूरा मारता है। ठंडा पानी कभी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि वो हमारे बॉडी के टेम्परेचर से बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए प्लीज़ रूम टेम्परेचर का पानी पीजिए। अगर आप लोग रूम टेम्परेचर का पी सकते हैं तो बहुत बच्ची अच्छी बात है, अदरवाइज़ मैं आपको रिकमेंड करूंगी जितना हो सके दिन में गर्म पानी का सेवन कीजिए। जितनी बार भी आप पानी पीते हैं ल्यूक वार्म वाटर पीजिए और नॉर्मल पानी पीजिए, ठंडा पानी बिल्कुल मत पीजिए। उससे आपके स्टमक में आपकी भूख कम होगी। आपको पता होगा शायद कि जब आप ठंडी चीज़ें पीते हैं कुछ भी तो आपकी भूख एकदम मर जाती है। क्यों? क्योंकि वो आपके आंतों को कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से आपकी भूख कम हो जाती है। तो खाने से पहले सौंठ का पाउडर मैंने बोला, खाने के बाद खाने के बीच में पानी पीजिए, खाना अच्छे से चबा के खाइए, 50% कच्चा खाइए। खाने के बाद आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। ये शायद बहुत लोगों को पता होगा, फिर भी लोग पानी पीते हैं, या तो किसी किसी को खाने के बाद चाय पीने की आदत होती है। Means if you are taking dinner और lunch, don't take ever tea और कॉफ़ी। फॉरेन कल्चर्स में ब्लैक टी और ब्लैक कॉफ़ी का चलन है, बट वो भी नहीं लेना है क्योंकि उसमें भी निकोटीन आता है। तो हमको क्या करना है, अगर हमको खाने के आधे घंटे बाद भी कुछ लेना है, ल्यूक वार्म वाटर में आधा नींबू निचोड़िए, जिससे आपका फैट कम होगा, आपका बॉडी स्वस्थ रहेगा। लेमन आप सबको पता है विटामिन सी का फुल सोर्स है। तो आप खाने के आधे घंटे बाद नींबू पानी, गर्म पानी में नींबू डाल के वो पीजिए, उससे आपको बहुत फायदा लगेगा। अगर आपको नींबू के साथ ठीक नहीं लगता है तो आप उसमें थोड़ा सा शहद या तो गुड़ डाल सकते हैं। शुगर का इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए, वाइट जहर बोलते हैं, नमक वाइट जहर है। जितना हो सके उतना आप लोग चाय में भी मैं रिकमेंड करूंगी एज अ आयुर्वेदिक डॉक्टर गुड़ का उपयोग कीजिए। तो आपको लगेगा गुड़ की चाय कैसे बनाएंगे, सेम बनानी है, जैसे हम चाय बनाते हैं, उसमें शुगर की जगह हमको थोड़ा सा गुड़ डाल के चाय को उबालना है। पुराने ज़माने में आपको शायद पुराने ज़माने के लोग शादी ब्याह में जब हम लोग जाते थे तो वो हमारा वेलकम करते थे गुड़ की चाय से। वो लोग पानी में सौंफ और गुड़ डाल के देते थे। बट गुड़ ऑर्गेनिक होना चाहिए, वाइट गुड़ का इस्तेमाल नहीं करना है। कलर में भले अच्छा ना लगे लेकिन वाइट गुड़ का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। तो मैंने बोला आपको जैसे कि खाने के बाद आधे घंटे बाद आप लोग लेमन और गुड़ या तो लेमन और हनी का उपयोग कर सकते हैं। शाम को, शाम के टाइम पे चार या पाँच बजे ब्लैक पेपर, काली मिर्च जिसको बोलते हैं, उसके चार दाने एवरी डे। बच्चों को दो दाने दीजिए, बच्चों को ज़्यादा नहीं देना है। बड़ों के लिए चार दाने चबा के खा सकते हो तो भी ठीक है, लेकिन वो ऐसे भी निगल भी सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ल्यूक वार्म वाटर के साथ आप लोग चार दाने मरी के एवरी डे लीजिए और ये लाइफ टाइम में जो चीज़ें बता रही हूँ वो चीज़ आप पूरी ज़िंदगी कर सकते हैं। हमारे बड़े बुजुर्ग 120 साल 100 साल तक भागते थे और हमारी कंडीशन अभी ऐसी आ गई है। हमारी मम्मी, मेरी खुद की मम्मी बोलूँ या आप सबकी मम्मी, अभी भी इतनी एनर्जेटिक, इतनी पावरफुल होती है कि वो सारे काम करते हैं और हम तीस के चालीस के होते भी थक जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारी food habits, बाहर का खाना, हम उसमें हमारी एक रेपुटेशन मानते हैं कि भाई चलो हम लोग होटल में एक वीक में बच्चों को लेके गए। नहीं, ज़रूरी नहीं है। सबको ये सिचुएशन में पता चल गया होगा कि घर का खाना खाना कितना ज़रूरी है। बच्चों को आदत डालिए कि अपनी माँ भी अच्छा बनाती है, दाल चावल सब्जी रोटी वो चीज़ खाइए जिससे हमारी एनर्जी ऑटोमेटिकली बढ़ती है। Please please pizza burger cold drink बच्चों को भी मत दीजिए, हो सके तो आप भी मत लीजिए। ठीक है, अभी हम लोग ऐसे युग में जी रहे हैं कि जहाँ ये सब ज़रूरत है, लेकिन मंथली एक बार लीजिए या तो रेगुलर वे पे मत लीजिए, ठीक है। उसके बाद शाम को मैंने जैसे बोला आपको चार दाने मनी मरी के, ब्लैक पेपर, काली मिर्च के चार दाने लेने हैं आपको। जो चार दाने आपको ऐसे भी निगल के भी ले सकते हैं, चबा के भी ले सकते हैं आप लोग, बट ल्यूक वार्म वाटर के साथ ही लेने हैं। आयुर्वेदिक मेडिसिन ठंडे पानी के साथ कभी भी नहीं लेनी है। उसके अलावा शाम का जो खाना है वो आप आपके सोने के चार घंटे पहले लीजिए। मीन्स अगर आप बारह बजे सोते हैं तो आप खाना खाइए आठ बजे, आप उससे जल्दी सोते हैं तो उसके चार घंटे पहले आपको खाना खा लेना है। खाना खा के तुरंत सोने से डकारें आती है, नींद कम आती है, नींद में प्रॉब्लम होता है, पेट बहुत हैवी रहता है, कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम होता है, कब्ज, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज, जिन लोगों को कब्ज का प्रॉब्लम रहता है, जिन लोगों को पेट में दर्द रहता है, एसिडिटी का प्रॉब्लम रहता है, उन लोगों के लिए ये चीज़ है। खाने से चार घंटे पहले, सोने के चार घंटे पहले खाना खा लीजिए। वो खाना खाने के बाद सेम चीज़ है, आपको पानी तुरंत नहीं पीना है, आपको एक घंटे बाद ही पानी पीना है। रात को नींबू वाला पानी नहीं पीना है, नॉर्मल ल्यूक वार्म वाटर लेना है। दूसरी चीज़ है कि शाम को जब हम खाना खाते हैं तो लाइट खाना लीजिए, जैसे कठोल, हमारे में बोला है पल्सीस जो बोलते हैं, शाम के टाइम पे पल्सीस नहीं खानी चाहिए। जैसे कठोल में हो गए वाल, चना, मूंग खा सकते हैं, वो भी दिन में खाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो जितना हो सके हम लोग शाम के टाइम पे कठोल का सेवन नहीं करेंगे। इनफैक्ट तूर दाल वगैरह का भी नहीं कर सकते तो बहुत अच्छी बात है। आप लोग खिचड़ी लेते हैं, आयुर्वेदिक में खिचड़ी और दूध को भी विरुद्ध आहार बोला गया है। खिचड़ी के साथ भी आपको मिल्क नहीं लेना है, बहुत सारे लोग लेते हैं और पहले के ज़माने में भी लोग लेते थे, बट खिचड़ी और दूध दोनों विरुद्ध है, दोनों की जो तासीर होती है, Ayurveda में इस चीज़ों को बहुत महत्व दिया गया है कि दो फूड की जो तासीर होती है वो सेम ना हो तो वो एक साथ नहीं लेना चाहिए। फ्रूट सलाद सबका फेवरेट होता है, दूध के अंदर हम बहुत सारे फ्रूट्स डाल के खाते हैं, वो विपरीत है, वो हमको बहुत ही नुकसान करता है, वो हमारे बॉडी के लिए विपरीत होता है। तो दूध के साथ फ्रूट्स भी नहीं लेने चाहिए, ये सारे विपरीत आहार होते हैं। इसके अलावा जो मैंने बोला आपको कि आप लोग मरी का सेवन कीजिए, ब्लैक पेपर जो बोला मैंने, हरड़े का सेवन रेगुलर बेस पे कीजिए। अभी मैं आपको दो और औषधियाँ बताऊंगी जिसका सेवन आप immunity बढ़ाने के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी जो बॉडी में कफ प्रकृति है, आपकी वात प्रकृति है या तो आपकी पित्त प्रकृति है, इसमें आपको अगर सम होना है तो ये आयुर्वेदिक मेडिसिन आप एवरीडे ले सकते हैं। सबसे पहली बात है कि अगर हमको एक गलतफहमी होती है कि हमको सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, खांसी हो गई, तो हमारा कफ प्रकोपित प्रकोपित हुआ है। नहीं जी, ये भी वायु के ही रोग है। जब हमारा वायु या तो हमारा वात दोष प्रकोप होता है, उसकी वजह से ही हमको सर्दी, खांसी या कुछ भी होता है। और ये जब प्रकोप होता है तब हम लोग क्या करते हैं, आयुर्वेदिक में बोला है कि जब तुम्हारे बॉडी में कुछ भी इम्बैलेंस होता है या तो कोई भी दोष का प्रकोप बढ़ता है तो वो बाहर आता है।
ये सर्दी, खांसी, आप दवाई भी लोगे तो भी चार दिन में ही मिटेगा, नहीं लोगे तो भी उतने दिन में मिटने वाला है। लेकिन हम लोग उसको सहन नहीं कर पाते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि एलोपैथी मेडिसिन लेके उसको सबसाइड करते हैं। वो सबसाइड होता है, वो मिटता नहीं है। इसीलिए कई कई पेरेंट्स की कंप्लेन रहती है कि हमारे बच्चे फ्रिक्वेंटली बीमार पड़ते हैं। वो क्यों पड़ते हैं? क्योंकि जब भी हमको बच्चों को थोड़ी सी सर्दी खांसी होते हैं, हम उनको इमीडिएटली डॉक्टर को दिखा के एलोपैथी दवा दे देते हैं। उससे क्या होता है कि टेम्पररी वो सबसाइड हो जाता है, क्योंकि एलोपैथी मेडिसिन का काम ही यही है कि टेम्पररी हमको लगेगा कि नहीं we are like fine and healthy but वो चीज़ फिर आपको कुछ भी आपकी immunity कम होगी, रोग प्रतिकारक शक्ति आपकी जैसे ही डाउन होगी, ऐसे ही आपके डब्ल्यूबीसी बढ़ जाएँगे, वाइट ब्लड सेल्स बढ़ेंगे और आपके बच्चे में तुरंत ही वो सर्दी खांसी आएगी, ठीक है। उसके लिए क्या करना है, छोटे बच्चों में जब सर्दी खांसी होती है, हम लोग घरेलू नुस्खे यूज़ कर सकते हैं। उसके अंदर आप बच्चों को दिन में जितनी बार हो सके गर्म पानी का सेवन करवाइए। छोटे बच्चे हैं तो वो हल्दी नहीं ले पाएँगे, अगर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। गर्म पानी में थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा सौंठ का पाउडर डाल के वो पानी बच्चों को दो तीन दिन पिलाइए, अपने आप सर्दी गायब हो जाएगी। उसके लिए एलोपैथी मेडिसिन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। बट हम लोग पैनिक हो जाते हैं, हाँ बुखार है उतने लेवल पे पहुंचता है तो समझ सकते हैं कि हमको लेना चाहिए। इनफैक्ट आयुर्वेदिक में बोला है कि अगर आपको बुखार भी होता है, ज्वर भी होता है, तो मानो कि आपका Vaayu बहुत प्रकोपित हुआ है और इसकी वजह से हुआ है, तो उसमें भी Ayurveda में ज्वर हर वटी है, शमशमनी वटी है, सुदर्शन महाघनवटी है। ये सारी ऐसी दवाई है कि जो हम अगर सीजन चेंज होती है, जैसे हमारी सीजन्स होती है, गर्मी, ठंडी, बारिश की सीज़न, उसके बीच के जो टाइम आता है वो टाइम में सबसे ज़्यादा लोग बीमार पड़ते होंगे। आपने वो नोटिस किया होगा कि गर्मी में जब ठंडी के बाद तुरंत ही आता है तो लोग बीमार ज़्यादा पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि जब वेदर चेंज होता है तो हमारा बॉडी रिएक्ट करना चालू करता है। उस टाइम पे आप भी लीजिए, बच्चों को भी दीजिए। सुदर्शन महाघनवटी, जब आपके अंदर सीजन चेंज होने के बाद अगर आप पंद्रह दिन में एक बार भी ले सकते हैं, आप महीने में भी एक बार भी ले सकते हैं, दो गोली आप लेंगे तो वो गोली है और एक है शमशमनी वटी। ये सारी दवाएं है, गिलोय घनवटी, ये सारी जो मैं दवाइयों के नाम बोल रही हूँ वो आप लिख सकते हैं। सुदर्शन घनवटी, गिलोय, गिलोय घनवटी, शमशमनी वटी, ये सारी ज्वर में, बुखार में आप दे सकते हैं। लेकिन 104 बुखार आ जाए तब मत देना, क्योंकि फिर कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा। ये जब आपके बच्चों को थोड़ी थोड़ी सर्दी है, खांसी है, तब आप बच्चों को ये दवाई भी दे सकते हैं।
उसके साथ बच्चों को गर्म पानी दीजिए, maximum source of vitamin C दीजिए। सर्दी में सबसे ज़्यादा अगर वो फ़ायदा करता है तो विटामिन सी है जो एनर्जी बढ़ाता है, immunity बढ़ाता है। इसीलिए मैंने सबसे पहले आप लोगों को बोला कि हरड़े का सेवन कीजिए, उससे बहुत अच्छा रहेगा। दूसरी चीज़ जो मैंने बोली कि बच्चों के अंदर जो आपको सर्दी खांसी का प्रॉब्लम है, बच्चों की immunity बढ़ाने के लिए छोटे बच्चों के अंदर आप लोग, बच्चा जब दो साल का होता है उसके बाद आयुर्वेदिक की एक मेडिसिन है सेप्टिलिन, सेप्टिलिन करके हिमालया की एक सिरप आती है, वो आप बच्चों को तीन टाइम दे सकते हैं। और एक सिरप का नाम है इम्यूनोसिन, ये भी आयुर्वेदिक सिरप है, आपको मिल जाएगी इम्यूनोसिन। ये सिरप है वो बच्चों की immunity बचपन से बढ़ाती है। एक और टेबलेट लिखिए बच्चों के लिए, ये है आरोग्य वर्धिनी टेबलेट, आरोग्य वर्धिनी टेबलेट। ये टेबलेट भी बच्चों को एक टेबलेट आप बच्चों को दे सकते हैं, इसका कोई भी हार्म नहीं है, इसकी कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। तो ये क्योंकि मैं भी माँ हूँ, मेरे भी बच्चे हैं, साइड इफेक्ट्स वाली चीज़ें मैं कोई भी नहीं बताऊंगी, ये मैं अपने बच्चों को देती हूँ इसीलिए बोल रही हूँ। आरोग्यवर्धिनी, जिससे आपके बच्चों की immunity बहुत अच्छे से बढ़ेगी, क्योंकि अगर आप बचपन से ही बच्चों को आयुर्वेदिक हर्बल चीज़ें देंगे तो बड़े होते होते उनकी immunity लेवल बहुत बढ़ जाएगा। एक एज के बाद लेना चालू करेंगे, देना चालू करेंगे तो इफेक्ट होने में टाइम लगता है। रिसेप्ट बच्चे होते हैं वो बहुत जल्दी से अपने अंदर इनकी immunity ऐसी होती है कि आप जितना बचपन से देना चालू करोगे वो और ज़्यादा गेन होती है। तो बच्चों के अंदर आप आरोग्यवर्धिनी जो मैंने बोला वो सारी टैबलेट्स दीजिए, इम्यूनोसिन दीजिए, सेप्टिलिन दीजिए, विटामिन सी दीजिए। कैल्शियम के लिए हमको एलोपैथी दवाई देने की ज़रूरत नहीं है। बच्चों को कैल्शियम बढ़ाने के लिए हम लोग बनाना दे सकते हैं, घी की मात्रा दे सकते हैं, प्रोटीन दीजिए, पल्सेस दीजिए, चना दीजिए, वेजिटेरियन लोग हैं सोयाबीन दीजिए, ये सारी चीज़ें बच्चों को भरपूर मात्रा में दीजिए। वेजिटेबल्स और फ्रूट्स दीजिए बहुत अच्छे से साफ करके क्लीन, क्योंकि आजकल ऑर्गेनिक चीज़ें नहीं आती है तो आप सबको पता होगा कि उसको अच्छे से वॉश करना बहुत ज़रूरी है देने से पहले। ये सारी चीज़ें कीजिए। उसके अलावा हम लोग अभी के दौर पे immunity बढ़ाने के लिए अगर करना है तो आयुर्वेदिक के अंदर हम लोग जो कषाय, क्वाथ, वो सारी चीज़ें बोलते हैं। तो मैं आपको एक क्वाथ बोलूँगी जो बड़े बुजुर्ग बच्चे सब ले सकते हैं, उसकी क्वांटिटी अलग अलग रहेगी, तो वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। उसके अंदर आप लोग लिख सकते हैं तुलसी के पत्ते, अदरक, ब्लैक पेपर, लौंग, दालचीनी जिसको सिनेमोन बोलते हैं, दालचीनी का पाउडर या तो दालचीनी पूरी ले लीजिए, अजवाइन, ये सारी चीज़ों को आप अजवाइन ज़्यादा लीजिए, लौंग चार पांच लीजिए, चार पांच मरी के दाने लीजिए, जिंजर थोड़ा सा ग्रेट कीजिए, उसका एक क्वाथ पानी लीजिए, उसको आप उबालिए, उसके अंदर आप वो डाल के फिर वो वो जब बॉइल्ड होगा अच्छे से उसको छान के थोड़ा सा गर्म रहे, उसमें नींबू और मध डाल के, हनी डाल के ये एवरीडे सेवन कीजिए, एवरी डे सेवन कीजिए। इससे आपकी immunity बढ़ेगी। जिसको Cough का प्रॉब्लम है, जिसको इंडाइजेशन का प्रॉब्लम है, जिसको ये सारी चीज़ें होती है कि जे पेट में भूख नहीं लगती है, ये आपको दिन में एक बार लेना है। आपने नोट कर ली होगी सारी चीज़ें मैंने बताई है वो, ये सारी चीज़ें आप एवरीडे लीजिए, जिसकी बच्चों की immunity बढ़ेगी, आप लोगों की बढ़ेगी। इसके अलावा अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है, जिसको कब्ज़ का प्रॉब्लम है, जो लोगों को कई कई लोग बोलते हैं कि हम उठ के वॉशरूम जाते हैं मीन्स हम लोग क्लियर है, नहीं, ये ये आपका पेट क्लियर है इसका सबूत नहीं है, क्योंकि जब तक आप सुबह जाके वॉशरूम जाके आए, लेकिन फिर भी कई कई लोगों को पूरे दिन प्रॉब्लम होता रहता है, पेट में कुछ ना कुछ गड़बड़ मचती रहती है, भूख नहीं लगती है, खाना खाने के बाद प्रॉब्लम होते हैं। तो त्रिफला चूर्ण, त्रिफला चूर्ण, जो त्रिफला है इसमें तीन चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, हरड़े है, हरीतकी मैंने बोला वो है, बहड़ा करके एक औषधि आती है और एक है आंवला। ये तीनों सममात्रा में मिलते हैं। उसका पाउडर आप घर पे बना सकते हो, बाजार में भी मिलता है। त्रिफला चूर्ण, हरड़े, बहेड़ा और आंवला, ये तीनों का कॉम्बिनेशन है वो त्रिफला चूर्ण एक चम्मच गर्म पानी के साथ हर रोज रात को ले सकते हैं आप लोग। ये त्रिफला पाउडर से आपका कॉन्स्टिपेशन भी कम होगा और आप लोग निरोगी भी रह पाओगे और सब कुछ अच्छे से लाइफ, अगर हम हमारी immunity अच्छी रहेगी, हम healthy रहेंगे तो हम अपने परिवार को healthy बना सकते हैं। मैं मानती हूँ कि हम लोग नेक्स्ट सेशन में और ज़्यादा बात करेंगे और औषधियों के बारे बारे में करेंगे, रक्त विकार के बारे में, गायनेक प्रॉब्लम के बारे में, ओबेसिटी के बारे में और लेडीज़ प्रॉब्लम के बारे में। आपकी कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे बता सकते हैं कि मैं कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, मैं पक्का बनाऊंगी। Thank you so much for joining with me. मुझे लगता है कि आप सब ये सब सेशंस पे यहाँ पे कुछ ना कुछ सीखने मिलेगा। Thank you, thank you, thank you so much.